आप सभी को Exam NaNo यूट्यूब चैनल में फिर से हार्दिक स्वागत है। आज का सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है क्योंकि इसी वार के बाद भारतीय इतिहास एक नया मोड़ लिया था। ये टॉपिक आपका एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से तो इम्पोर्टेंट है ही, साथ ही इंडियन हिस्ट्री का क्रोनोलॉजी को समझने के लिए ये वार आपको जानना जरूरी है कि आखिर प्लासी का युद्ध में हुआ क्या था, जीता कौन था, हारा कौन था, क्यों जीता था, क्यों हारा था। और इसके साथ साथ इस टॉपिक के एंड में हम लोग लगभग 30 एमसीक्यू क्वेश्चन डिस्कस करेंगे इसी टॉपिक के बेसिस पर, जिसके बाद आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और प्लासी का युद्ध से कभी भी किसी भी एग्जाम में कोई भी प्रश्न अगर आपसे पूछा जाता है तो आप उसका एकदम बिल्कुल सही आंसर करेंगे। तो चलिए हम लोग सेशन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि ये प्लासी का युद्ध क्यों कहलाया, क्योंकि ये जो वार लड़ा गया था ये प्लासी नामक एक जगह पर लड़ा गया था, उसी जगह के नामकरण के आधार पर इसका नाम पड़ा प्लासी का युद्ध। और ये प्लासी का युद्ध जो है आपका भारत में जितने भी वार हुआ है उनमें से मोस्ट इंपोर्टेंट वार है। इसका डेट को आप याद रखिएगा कि किस तिथि को प्लासी का युद्ध लड़ा गया था, तो 23 जून सत्रह सौ सत्तावन, 23 जून 1757 को ये वार लड़ा गया था। और इस वार के ठीक 100 साल बाद आपका क्या होता है, सिपाही विद्रोह होता है 1857 में। तो आप यहाँ पर क्रोनोलॉजी को समझेंगे कि सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का वार होता है, उसके 100 साल बाद आपका क्या होता है, सिपाही विद्रोह होता है। यानी कि यहाँ पर 100 साल का इतिहास है जो आपको जानना है। क्रोनोलॉजी को आप धीरे-धीरे समझेंगे तो इतिहास बहुत ही आपको आसान लगने लगेगा। और ये वार किसके किसके बीच लड़ा गया था आपको याद रहना चाहिए कि 1757 में अगर हम लोग सेंट्रल पावर की बात करें ऑल ओवर इंडिया में कुछ कुछ पार्ट्स को छोड़ करके, तो मुगल सेंट्रल पावर में बैठे हुए थे दिल्ली के गद्दी में। और बाकी जो स्टेट्स थे, बाकी जो एरियाज थे उसमें क्या थे, बंगा स्टेट वाइज नवाब थे। उसी प्रकार से बंगाल के नवाब कौन थे उस टाइम, सिराजउद्दौला थे। और ये जो वार लड़ा गया था बंगाल के नवाब सिराजउद्दौला, और उस टाइम क्या था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थे, कंपनी था। और ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी कौन था, ये भारत में आया था व्यापार करने के लिए और फिर भारत के राजनीतिक मामलों में हस्तक्षेप करने लगे और धीरे-धीरे भारत में ब्रिटिश शासन का नींव रखते गए। तो यहाँ पर आपको कौन-कौन के बीच, किसके किसके बीच लड़ाई हो रहा है, East India company versus Nawab of Bengal. कहाँ का, बंगाल के नवाब के बीच में क्या हो रही है, एक वार हो रही है। अब इस वार के पीछे के कारणों को अब देखेंगे हम लोग। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। आखिर ये जो वार हुई इसके पीछे के कारण क्या था।
सबसे पहला कारण कि सिराजदौला और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच क्या चल रही थी, संघर्ष चल रही थी। संघर्ष किस बात को लेकर चल लेकर चल रही थी? ये जो कंपनी थी आपका ईस्ट इंडिया कंपनी, ये जो है आपका मुगल से ऑर्डर लेके आया था कि वो इंडिया में बहुत सारे जगह में ट्रेड्स कर सकते हैं और क्या कर सकते हैं, वहां पर किले बना सकते हैं। तो कंपनी क्या क्या था, बंगाल में अपना जो व्यापारिक लाभ है, ट्रेडिशनल प्रॉफिट है, उसको सेफ सुरक्षित करने के लिए किलेबंदी स्टार्ट किया था। और जिससे क्या हुआ था, वहां के नवाब कौन थे बंगाल में, सिराजदौला थे। और सिराजदौला नाराज हो गए क्योंकि सिराजदौला का परमिशन नहीं लिया गया था। परमिशन कहाँ से लेके आए थे ये लोग, मुगल से परमिशन लेके आए थे, सिराजदौला से परमिशन नहीं लिया था किलेबंदी करने के टाइम। तो इस प्रकार से एक संघर्ष की शुरुआत होती है किसके बीच में, सिराजदौला और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में। साथ ही साथ बंगाल के नवाब की अवज्ञा क्या था, यानी कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी था वो बंगाल के नवाब का कुछ बात सुन ही नहीं रहा था, सिराजदौला का बात सुन ही नहीं रहा था, जिसके कारण सिराजदौला क्या हो रहा था, गुस्सा हो रहा था और जो एक्टिविटी चल रहा था ब्रिटिश का बंगाल में उसको वह बर्दाश्त नहीं कर पाया और उसके खिलाफ सख्त कदम भी उठाना स्टार्ट किए। अब ये तो बात हुई ईस्ट इंडिया कंपनी और सिराजदौला के बीच, बट यहाँ क्या हो जाता है कि इंडिया में देखा गया कि जो राज खानदान है उसी के बीच में क्या होता था, राजा को लेकर के कौन राजा बनेगा, इसको राजा क्यों बना दिया गया, हमको राजा बनना चाहिए, इसके चाचा को राजा बनना चाहिए। तो घरे घरेलू हिंसा चलती रहती थी, घर में ही लड़ाई होती रहती थी। तो इस प्रकार से जो सिराजदौला का जो फैमिली था उसी के बीच में क्या हो गई थी, विश्वासघात और अंदरूनी कलह, इंटरनल कंफ्लिक्ट स्टार्ट हो गया था। किसके घर में, सिराजदौला के घर में। और सिराजदौला के जितने भी और भी कुछ चाहने वाले थे, कुछ उसके अपोजिट में थे, कुछ उसके साथ में थे। तो इस प्रकार से सिराजदौला के, यानी हम लोग कह सकते हैं कि राज खानदान में ही अलग-अलग गुटों के बीच क्या स्टार्ट हो गई थी, विश्वासघात स्टार्ट हो गई थी। ये भी युद्ध का एक मेन कारण है। अगर हम लोग बात करें कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी का जिसका युद्ध के साथ कनेक्शन है, उससे पहले बता दें कि Exam NaNo Application पर आपका ई नोट्स और टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो गया है jtet एग्जाम्स के लिए। अभी बहुत टाइम है आपके पास, आप आसानी से इन सारे कोर्सेज को एक्सेस कर सकते हैं और अपना तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। सीटेट मैं सॉरी jtet का साइंस एंड मैथ और एसएसटी का भी बैचेस आपका लॉन्च हुआ है। इन सारे बैचेस के अलावा कॉम्बो बैच भी लॉन्च किए हैं जिसमें आपको Paper-1 एंड Paper-2 दोनों साथ में देखने को मिलेगा। ये सारे बैचेस में अभी ई नोट्स और टेस्ट सीरीज प्रोवाइड किया जा रहा है और ये नोट्स आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। अब हम लोग बात करते हैं कि प्लासी के युद्ध का कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज का जिसका इस युद्ध में बहुत ही ज्यादा रोल था। पहला तो आपका हो गया सिराजदौला। कौन थे? बंगाल के नवाब, जो बाद में हम लोग देखेंगे कि वार में क्या हो गया, हार गए। सेकंड इंपॉर्टेंट पर्सन था इसमें रॉबर्ट क्लाइव। बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि प्लासी का युद्ध में ईस्ट इंडिया कंपनी के तरफ से कौन युद्ध को लीडरशिप दिया था, कौन युद्ध में लीडरशिप किया था।
तो नेतृत्व कौन किया था आपका? रॉबर्ट क्लाइव किया था। वो कौन था? एक ब्रिटिश इंडिया कंपनी के ऑफिसर था। थर्ड इंपॉर्टेंट पर्सन आ जाता है मीरजाफर, जो कि गद्दार था एक, और इसी मीरजाफर के कारण भारत के इतिहास पे बहुत सारे परिवर्तन आया। और आज भी मीरजाफर आई थिंक कोई अपना जो बेटा बेटी होता है उसका नाम मीरजाफर तो नहीं रखता होगा, क्योंकि मीरजाफर नाम किसके प्रतीक हो गया है? ये विश्वासघात और गद्दारी का प्रतीक हो गया है। तो मीरजाफर आप याद रखिएगा, जो गद्दारी किया था किसके प्रति? सिराजुद्दौला के प्रति। और ये मीरजाफर था कौन? ये आपका सिराजुद्दौला का सेनापति था और इसने विश्वासघात किया और किसका साथ दिया? ये अपोजिट पार्टी ब्रिटिशों का साथ दिया। क्यों? अपना बेनिफिट के लिए, ताकि वो राजा बन सके। यहाँ तक आपको सारी चीजें समझ में आ रही है कि आखिर बैकग्राउंड में, ग्राउंड में हो क्या रहा है। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और आगे हम लोग देखेंगे क्या होती है। अब हम लोग देखेंगे युद्ध की घटनाएं, कैसे कैसे युद्ध की ओर पृष्ठभूमि तैयार हो गया। आपको अभी तक समझ में आ गया कि वार के लिए पूरा का पूरा पृष्ठभूमि क्या हो गया, तैयार हो गया। अब होता क्या है, तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन की तारीख होती है और ये जो पलासी नामक जगह है ये कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल के नदिया जिले में स्थित है। आज के डेट में भी नदिया जिले, पश्चिम बंगाल के नदिया जिले में पलासी नामक जगह स्थित है, जहां पर यह वार लड़ी जाती है। और इसमें क्या होती है, मीरजाफर क्या करता है कि जब वार चल रही होती है, युद्ध चल रही होती है, उस टाइम वो सिराजुद्दौला को धोखा दिया और ब्रिटिशों को साथ दिया। ऐसा माना जाता है कि सिराजुद्दौला के जो आर्मी था वो बहुत ही ज्यादा संख्या में था, जबकि अंग्रेजों की जो टुकड़ी था वो बहुत ही कम था। बट हुआ ये था कि जब वार चल रही थी तो वार में क्या होता है, जो पैदल सेना होती है, घुड़सवारी होते हैं, ये लोग किसको फॉलो करता है? ये लोग फॉलो करता है आपका सेनापति के ऑर्डर का। सेनापति जिस प्रकार से युद्ध का चालन करेंगे बाकी सेना भी उसी को फॉलो करता है। और हुआ यह था कि मीरजाफर क्या किया था कि युद्ध में लड़ने के लिए ऑर्डर ही नहीं दिया था, सबको खड़े के खड़े रखा था। और लड़ कौन रहा था? सिराजुद्दौला और कुछ लोगों ने लड़ रहा था, बाकी जो सेना थी वो पूरा का पूरा मुखदर्शक बने हुई थी। और इस प्रकार से खड़े खड़े जो है रॉबर्ट क्लाइव जो है युद्ध को जीत लिया इसको। और उसके बाद यह क्लाइव क्या, क्लाइव की रणनीति ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्योंकि जब क्लाइव देखा कि उसके पास आर्मी कम है तो वो क्या किया, वो एक रणनीति बनाने लगा कि कैसे हम लोग फुट डाल सकते हैं ताकि क्लाइव का जो पार्ट है वो भारी हो सके। और इसके लिए वो किसका किसका इस्तेमाल किया, पहला वो कूटनीति का इस्तेमाल किया और अपना सैन्य कौशल का इस्तेमाल किया और ये वार जीत गया। कूटनीति में क्या किया, वो मीरजाफर को अपने साइड में कर लिया और जितने भी सेना थे उसको इस प्रकार से वो स्किल सेट किया, इस प्रकार से उसको सेट किया कि वो आराम से युद्ध को जीत लिया। अब होता क्या, युद्ध को तो जीत लिया, कब? तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन। अब आपके मन में आ रहा होगा कि आखिर सिराजुद्दौला की क्या होती है इस युद्ध में। तो इस युद्ध में सिराजुद्दौला का मौत हो जाता है, सिराजुद्दौला को पकड़ा गया और इसे क्या कर दिया गया, मार दिया गया।
और इस युद्ध के साथ ही ब्रिटिश क्या हो जाती है, विजयी हो जाती है, एक ऐसे साम्राज्य का मालिक हो जाता है जो उस टाइम सबसे ज्यादा powerful in the terms of trade, व्यापार के मामले में सबसे ज्यादा पावरफुल था उस टाइम बंगाल। और ये बंगाल को जितना जो है आपको एक प्रकार से आप समझ सकते हैं, ब्रिटिश साम्राज्य को क्या दिया, ये ब्रिटिश साम्राज्य को जो फंड की जरूरत था इंडिया में ताकि वो और बेहतर तरीके से शासन को चला सके, वो फंड कहाँ से मिलने लगी, बंगाल से मिलने लगी। और प्लासी का युद्ध क्या हो गया, ब्रिटिशों की निर्णायक जीत के साथ क्या हो गया, समाप्त हुई। और उसके बाद मीरजाफर को नवाब बनाया गया। और जैसे ही नवाब बना तो ऐसा नहीं है कि मीरजाफर अपने खुद से शासन किया, जबकि वो क्या हो गया, अंग्रेजों का कठपुतली बनकर रह गया। और इसी युद्ध के साथ ब्रिटिश शासन की नींव रखी गई, जो जिससे अंग्रेजों का राजनीतिक और आर्थिक नियंत्रण बढ़ गया, क्योंकि बंगाल उस टाइम बहुत ही ज्यादा अमीर प्रदेश था और वहां से जो इकोनॉमिक बेनिफिट हुआ अंग्रेजों का, इसका वो लाभ उठाया भारत के बाकी एरियाज को जीतने में। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि भारत में जो अंग्रेजों का आर्मी था, अंग्रेजों का सेना था, ऐसा नहीं था कि पूरा का पूरा सेना वो लोग इंग्लैंड से उठा के लेके आया था, वो लोग यहीं के लोगों को सेवा में रखता था सेना में, और उसको क्या मॉनेटरी बेनिफिट दिया जाता था। तो वो मॉनेटरी बेनिफिट के लिए उसको क्या चाहिए था, और ज्यादा पैसों की जरूरत था। और वो कहाँ से पूरा किया इस चीज को, इस चीज को बंगाल से पूरा किया, क्योंकि अब पूरा का पूरा राजनीतिक और आर्थिक नियंत्रण हो गया था अंग्रेजों का, कहाँ पर, बंगाल पर। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि प्लासी का युद्ध का परिणाम क्या हुआ। अब ये आखिर इंपॉर्टेंट क्यों है प्लासी का युद्ध, तो ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसी के साथ पहले ही बता चुके कि ब्रिटिश साम्राज्य की भारत में स्थापना की दिशा में पहला कदम था। दूसरा, इसके बाद आपका क्या हो गया, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल की आर्थिक स्थिति पर नियंत्रण कर लिया। सामरिक परिवर्तन, युद्ध ने क्या किया, भारत के विभिन्न रियासतों के साथ ब्रिटिशों के संबंध में महत्वपूर्ण परिवर्तन लाया। ऐसे लाया कि जैसे ही सबको पता चला कि बंगाल के नवाब हार गया, तो बाकी ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे नवाब होंगे, उनके मन में चल रहा होगा कि आखिर बंगाल के नवाब ही हार गए तो हम लोग क्या चीज है। तो वे लोग क्या हो गया, ब्रिटिशों के साथ बेहतर संबंध बनाने लगे, यानी ब्रिटिशों के साथ दोस्ती करने लगे। तो इस प्रकार से एक सामरिक परिवर्तन हुआ जैसे ही बंगाल को जीत लिया अंग्रेजों ने। अब इसका निष्कर्ष क्या हो गया कि 1757 का जो वार था, प्लासी का युद्ध के नाम से जिसे हम लोग जानते हैं, यह भारतीय इतिहास में एक मील का पत्थर है जिसने क्या किया, भारत में ब्रिटिश शासन की शुरुआत की और इस युद्ध ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल पर नियंत्रण दिलाया और पूरे भारत में उनके साम्राज्य की क्या रखा, नींव रखी। तो इस प्रकार से आपका थ्योरेटिकल वाला पार्ट जो है अभी क्लियर हो जाता। अब इसका क्या है, इसका इसका आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपको डिस्कस करना है। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए हम लोग इसके नेक्स्ट पार्ट में हम लोग इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। लगभग आई थिंक थर्टी क्वेश्चन है, जो आपको तैयार करना है। हम लोग सेशन को इसी प्रकार से लेके जाएंगे। पहले हम लोग कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे और कॉन्सेप्ट डिस्कस करने के बाद उसका हम लोग एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। बहुत बार हम साथ में किए हैं, बट बहुत सारे स्टूडेंट्स का कहना है कि सर अलग-अलग कीजिए, कॉन्सेप्ट अलग और एमसीक्यू अलग, क्योंकि बहुत कोई को एमसीक्यू के साथ इंटरेस्टेड ज़्यादा रहता है, बहुत कोई कॉन्सेप्ट के साथ इंटरेस्टेड ज़्यादा रहता है। तो इसलिए दोनों को क्या कर दिया गया, अलग कर दिया गया। दोनों सेशन आपको अपलोड हो जाएगा और एक प्लेलिस्ट भी क्रिएट कर दिया गया है jtet 2024 का, जहां पर आप देख पाएंगे सारे सब्जेक्ट का। जैसे कि आपसे जीएस में 30 क्वेश्चन पूछा जाएगा Paper-1 में, और यही चीज आपका जो इतिहास वाला सेक्शन है, राजनीति विज्ञान है, वहां पर भी <clears throat> वहां पर भी आपको 60 क्वेश्चन पूछा जाएगा। 60 क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा Paper-2 में आपका जीएस सेक्शन में, जो भी सब्जेक्ट आपका रहेगा, चाहे आप SOCIAL SCIENCE है, साइंस है, भाषा है। तो इस प्रकार से आपको तैयारी करते रहना। I think कि आपका एग्जाम जो है सितंबर अक्टूबर में आपका एग्जाम हो जाएगा। अभी तक ऐसा बात चल रहा था कि नोटिफिकेशन आ जाएगा इस सप्ताह के अंदर, बट अभी तक तो देखने को नहीं मिला। आज देखते हैं कि आज कुछ चेंज होता है कि नहीं। हो सकता है कि with in 1 week notification देखने को मिल जाए, क्योंकि सरकार भी jtet को कंडक्ट कराने को लेकर के गंभीर है। 7 साल तक आज तक jtet हुआ नहीं है और नेक्स्ट फेज का जो वैकेंसी आएगा आपका सहायक आचार्य का, उसमें आपको jtet कंडक्ट उससे पहले तो हो ही जाएगा कंडक्ट। तो तैयारी करते रहे, ऐसा नहीं कि ये सारे जो चीज़ें आप पढ़ रहे हैं ये सिर्फ और सिर्फ आपका jtet में काम आएगा। बाकी बहुत सारे एग्जाम में जो टीचिंग एग्जाम्स आप देंगे, जैसे अभी बिहार टीचर का एग्जाम देंगे आप, D triple S S B का एग्जाम देंगे, इन सारे एग्जाम में भी इन सारे टॉपिक्स आपको देखने को मिलेगा। तो वहां पर भी ये सारे टॉपिक्स आपको क्या करेगी, टॉपिक्स अगर आपका क्लियर रहेगा तो वहां पर आपको हेल्प मिलेगी। और ये सारे बैचेस के बारे में जो हम पहले ही बता चुके हैं, इन सारे बैचेस को आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके एक्सेस कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में, जहां पर हम लोग एमसीक्यू को डिस्कस करेंगे और I think इसको आज ही हम लोग अपलोड भी कर देंगे। Thank you.